क्या आप जानते हैं कि इंडियन सबकॉंटिनेंट दो भागों में तूटने वाला है। जी हाँ, आपने बिल्कु से सुना। और ऐसा हम नहीं कह रहे हैं। बलकि ऐसा दावा अमेरिकन जियोफिजिकल यूनियन के जियोलोजिस्ट के रिसर्च कर रही है। अपने रिसर्च के दोड़ान इस ग्रूप ने सदन तिबद से एक नया साइजमिक डेटा कलिक किया है। जोस्तों इन उब्सर्वेशन को दिसमबर के आखिर में सैन फ्रेंसिसको में अमेरिकन जियोफिजिकल यूनियन कॉन्फरेंस में प्रिजिन किया था। दिखा जाये तो इसी स्टेडी ने रिवील किया कि इंडियन कॉन्टिनेंटल प्लेट में डिसिंटिग्रेशन हो रहा है यानि जिन फोर्सेज ने हेमालयन परवतों को जन दिया वही फोर्सेज आज तिबद पर इसकी स्प्रिटिंग को भी जन्म दे रही हैं और इसके चल करेंगे साथ इस पूरी रिसर्च के पीछे की साइन्टिफिक डिटेल्स को खरीब से समझेंगे ये टॉपिक आपकी UPSC मेंस, GS पेपर फर्स्ट के जियोगराफी और GS पेपर 3 के साइन्स एंटेक के लिए भी इंपोर्टेंट है और आपको इस से रिलेटेड एक मेंस प्र पेरी ये कहती है कि हमारी प्रित्वी की भूम निरंतर गती में है यानि जिन कॉंटिनेंट्स पर हम रह रहे हैं वो इस्थर नहीं है बलकि लगातार मुवमेंट कर रहे हैं लेकिन ये मुवमेंट इतना धिमा है कि इसका विजिबल डिफरेंस देखने में मिलियर्स ओफ य प्रिपोज किया गया था जिसे उन्होंने कॉंटिनेंटल डिफ्ट का नाम दिया था आप देखें तो शुरुआत में इस थियरी का मजाक उड़ाय गया लेकिन आगे जाकर इसने प्लेट टेक्टोनिक्स नाम के एक और सिधान्त के लिए मार्ग प्रशस्त किया जिसके जर जर्मन मेटरोलोजिस्ट और जियोफिजिस्ट एल्फरेड वेगनर ने दुनिया के मांचेतर को देखते हुए उसमें कुछ अजीब देखा वेगनर ने देखा कि दक्षड अमेरिका और अफ्रीका के महादूप ऐसे दिखते थे जैसे मानों अटलांटिक महासागर को हटा गई थी दूस्ट इस लिस्ट ने वेगनर को यह सोचने पर मजबूर कर दिया कि आखर हजारों मिल पानी से अलग होए दोस्थानों पर एक ही जियो कैसे विक्सित हो सकते हैं शुरुआत में कुछ वेग्यानिकों का मानना था कि इनके बीच कभी लैंड ब्रिजेज और यह सूपर कॉंटिनेंट एक मेगा ओशन से घिरा हुआ था जिस विशाल महसागर को पैंथालासा के नाम से जाना जाता है लेकिन लाखों वर्षों के मुमेंट्स के बाद यह महाद्वीप तूट तूट करके छोटे-छोटे हिस्सों में बढ़ गया लेकिन वो यह नह जोटे महाद्वीपो में तूटते रहें जो कि आज हमारे सामने मौजूद हैं देखा जाय तो इसी थौट से इंस्पार होकर वेगनर ने पहली बार 1912 में कॉंटिनेंटल ड्रिफ्ट का अपना विचार प्रस्तुत किया लेकिन जैसा कि हमने आपको शुरुआत में बताया जाता है इस एक्जाम का सेलेक्शन रेट 1% से भी कम है इसी मुश्किल को समझते हुए स्टेडी आईक्यू आपके लिए लाया है SIP प्लस यानि सकसेज इन प्रिलिम्स प्लस प्रोग्राम जिसके अंतरगत मातर 90 दिनों में आप प्रिलिम्स के आरन गेट को क्रॉस करने में सक्षम हो जाएंगे क्योंकि इस प्रोग्राम में आपको भारत की सबसे बहतरीन फैकल्टी से 200 प्लस आर्स की लाइव रिविजन क्लासेज मिलेंगी और इन लेक्चर्स के बाद आपको रिविजन बॉक्लेट्स भी मिलेंगी जिससे आप स्टेटिक और करेंट कॉन्ट को पाएंगे साथ इसमें सीसाइट की वरक्शॉप्स, यूपियसी सिमिलेटर टेस्ट और आल इंडिया ओपन टेस्ट भी शामिल हैं साथी कोर्स में सभी एंसी आर्टीज और स्टैंडर टेस्ट बुक्स को भी कवर किया जाएगा दोस्तों अगर अभी आप इस कोर्स को का विचार फिर से सामने आया, यूजो विल्सन ने पहली बार 1960 में प्लेट टेक्टॉनिक का नाम लिया, आप देखेंगे तो इन दश्कों में वार्टाइम में यूजवी टेक्नोलोजीज ने अर्थ को और भी जादा डेफ्थ में समझना मुम्किन कर दिया था, जिनमें परमाणू परिक्षन के कारण होने वाले जमीनी जटकों की निग्रानी के लिए इस्तिमाल किये जाने वाले साइजमोमिटर और पंडुब्यों का पता लगाने के लिए मैगनेटोमिटर शामिल थे, साइजमोमिटर के साथ रिसर्चर्स ने पाया कि भूकम पूरी का अधिन करने वाले वेग्यानिकों को समुदर के नीचे की चोटियों के पास आश्यर जनक चुम्बकी विवत्ताओं के प्रमाण मिले, साथी डॉक्स के अल्टरनेट इस्ट्रिप्स ने अर्थ के मैगनेटिक फिल्ड में फ्लक्चुएशन शो किये, यहाँ पर गौर करन जैसी थेयरी के एविदेंस को इस्तिमाल करके, साइन्टिस्त ने प्लेट टेक्टॉनिक्स की थेयरी को जन दिया, और प्लेट टेक्टॉनिक की यही थेयरी हम यह बताती है कि प्रिथवी के महाध्वी क्यों घूम रहे हैं, दिखें असल में हमारी अर्थ के इंटिरियर थ करती है, आप देखेंगे तो अपर मैंटल के नीचे एक और लेयर एक्जिस्ट करती है, जिसको एतनोस्फेयर कहा जाता है, दिरसल टेमप्रेचर बहुँ जादा हाई होने के चलते, यह लेयर सेमी लिक्विड मैगमा की फॉर्म में एक्जिस्ट करती है, यही वज़ा है कि Earth की crust की ओर move करते हैं और एक crust से बाहर निकलने की कोशिश करते हैं दोसने currents की forces के साथी साथ Earth की crust में भी cracks आ जाते हैं और इसी के चलते Earth की layer लगबग 20 खंडों में विभाजित हैं जिने tectonic plates कहा जाता है और इनी plates पर महाद्वीब टिके हुए हैं यानि एक lithosphere कई बड़ी और छोटी plates से बना है जो एक साथ मजबूती से fit होती है लेकिन निरंतर गती में रहती हैं जो कभी-कभी एक दूसरे की ओर तो कभी-कभी एक दूसरे से दूर जाती हैं और lithospheric plates के इसी moment को ही tectonic shift कहते हैं देख इस moment को convergent, divergent और transform में divide के जाता है जब convection currents coverage होते हैं तो वहाँ ये plates एक दूसरे के पास आती है तो एक plate दूसरी plate के नीचे धस जाती है जिसको कि subduction कहा जाता है subduction से trenches और दूसरी plate में fold mountains form होते हैं यहाँ पर explosive volcanism भी देखने को मिलता है वहीं जब convection currents diverge होते हैं तो वहाँ ये plates एक दूसरे से दूर जाती हैं और magma धरत्री से बाहर आता है जिसको sea floor spreading कहते हैं यही magma cool होने पर mid oceanic regions या फिर rift valleys form करता है और इसी से volcanic eruptions भी होते हैं दूस्तों यहीं वज़ा कि volcano उच पृत्वी पर हर जगा नहीं आते वे tectonic plate की boundaries के पास ही एकठा होते हैं जिबकि transform में दो plates की lateral sliding होती है sliding के दौरान ये plates एक दूसरे के उपर friction generate करती हैं जिस इस region में बेहर्दी deadly earthquakes देखने को मिलते हैं हाल ही में टर्की में जो devastating earthquake देखा गया था वो भी इसी process का नतीज़ा था यहां युरेशियन और Anatolian plate के बीच transform moment यानि की sliding हुई थी आपको बता दें कि tectonic moments nature में काफी लंबे time से चल रहा है nature magazine में August 2019 में प्रकाशित एक अध्यन का निश्कर्श यह है कि देखे plate tectonics लगबग 2.5 अरब years पहले शुरू हा था और तब से धिरे-धिरे विक्सित हुआ है tectonic plate ने औसतन प्रतिवर्ष केवल कुछ cm की धीमी गती से चलती है और इसलिए परिवर्तनों को देखने में लंबा time लगता है दोस्तों अभी तक हमने plate tectonic के basics को समझने की कोशिच की देखा जातों यह theory इंडियन और European plate पर भी valid थी आप देख सकते हैं कि इंडियन plate एक time equator के south में सते थी आज से लगबग 60 million years पहले इंडियन plate उसके mantle की molten rocks के currents के बहाओ से बहने लगी और Eurasian plate के साथ एक टकडाव से पहले इंडियन plate ने north में 6000 km से अधिक यात्रा दै की और इस moment के चलते इंडिया एंड Eurasia crest के कुछ chunks का collision हुआ दोस्तों इस collision के चलते Eurasian land mass धेरे-धेरे uplift होने लगा और इसी process ने हमें हिमालेन ranges के रूप में अर्थ का highest elevations प्रदान किया ये हमालेन ranges plate tectonic forces की सबसे magnificent रचना है जो भारत और तिबद की बीच की सीमा पर 2900 km तक फैला है जिन forces से हमालेयाज का जन्म हुआ वो भी लगातार अपना काम कर रही है यानि कि यहाँ पर एक slow motion collision अभी हो रहा है जिसकी वज़ा से हमालेयाज की height भी लगातार बढ़ रही है दोस्तों यहाँ हम यह जानते हैं कि इस process में Eurasian plate crumble कर रही है लेकिन scientists इस बात पर sure नहीं थे की Indian plate exactly क्या moment show कर रही है लेकिन हालेय में present की गई एक नई research ने इससे जुड़ी एक complex picture present की है American Geophysical Union 2023 की summit में प्रस्तूत इस research में पता चला की दुनिया की सबसे उची परवत शेंखला हिमाले की geology में कुछ जटिल processes continue हो रहे हैं यह Indian plate एक के साथ दो-दो moments show कर रही है दोस्तों उस research के मताबिक लगातार हो रहे है collision के चलते एक ही time पर Indian plate का उपरी हिस्सा तूट भी रहा है और उसी समय Indian plate underplating नामक प्रक्रिया में Eurasian plate के नीचे भी खिसक रही है आपको बता दें कि underplating में continental plate mental में गहराई तक गोता लगाए बिना ही दूसरे के नीचे खिसक जाती है देखे स्कॉलर्स का मानना है कि Indian plate के अंदुरूनी हिस्से जुक रहे है और उपरी हिस्से तिबद के बड़े हिस्से को compress करके बहुत जादा pressure create कर रहे है और ऐसा करते time ये जुक भी रहा है और फट भी रहा है यानि कि यहाँ पर subduction और tearing के दो phenomena एकी साथ देखने को मिल रहे है दरसल researchers ने crest के उस region से गुजरने वाली earthquake waves की जाच की जहां दो plates तकराती है देखा जाया तो इन तरंगों का इस्तेमाल करके उन्होंने Indian plates की परत के slab में slash दिखाने वाली छवियां बनाई Science magazine की report की मताबिक जहां कुछ इस्तानों पर भार्ती प्लेट का निशला भाग 200 किलोमेटर गहरा है वही अन्यस्तानों पर ये केवल 100 किलोमेटर गहरा है जिससे पता चलता है कि भार्ती प्लेट का कुछ हिस्सा pressure की वज़ह से छिल गया है लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं कि तिबबत की सता पर अचानक से कोई बड़ी दरार खुल जाएगी देखे पर तिबबत के अंतरगरत ये slab tier शेत्र में खतरनाग भूकमप ला सकता है हलां कि दोस्तों अभी चीज का पता नहीं लग पाया कि क्रेश्ट के अंदर गहराई तक फटने और विक्रित होने से सता पर तनाव कैसे पैदा होता है लेकिन अभी तक की observation से हमें दोनों प्लेट की boundaries के आसपास बढ़ते भूकमप के जोखिम वालेक शेत्रों के बारे में जानने में मदद मिल सकती है ऐसे में कहा ये जा रहा है कि प्रेश्ट टाइम में इंडिया प्लेट का मुमेंट एशियन कॉंटिनेंट पर भारी दबाव डाल रही है जिसके चलते तिबबत उत्तर की ओर की भुभाग पर दबाव डालता है जो इसे घेर रहा है और इस कॉंपलेक्स रीजिन में सभी टेक्टोनिक फोर्सेस की नेट फोर्स एशिया के कुछ हिसों को इस्ट में प्रशान्त महासागर की ओर धकिल सकती है और इसलिए वैग्यानिकों को ये डर है की आने वाले टाइम में इंडियन कॉंटिनेंटल प्लेट दो भागों में ब्रेक हो सकती है लेकिन अब आप ये सोच रहोंगे की इस प्रोसेस में तो मिलियन्स ओफ यर्स का टाइम लगेगा फिर हम अभी से चिंता क्यों करें देखे इन सभी प्रक्रियाओं का एक गंभीर परड़ाम डोमिनो एफेक्ट के रूप में देखने को मिल सकता है और वो भी बहुत जल्द देखने को मिल सकता है चुकि जैसा कि हम जानते की अर्थ के क्रेस्ट के अंदर बहुत हाई प्रेशर होता है जो टाइम टाइम पर भुकम के साथ कई क्रैक से रिलीज होता है आपने तिहास में पढ़ाया जाना होगा कि दुन्या के कुछ सबसे विनाशकारी भुकम टेक्टोनिक प्लेट्स के मुविंट्स का ही परड़ाम रहे हैं ऐसे में इस रिजिन की जियोलोजी पर डिरेक्ट इसका क्या इंपक्ट होगा ये बात तो रिसर्चस के पूरा होने के बाद ही पता चल पाएगा लेकिन फिलहाली डिसकावरी इस क्रस्ट की बाउंडरी के राउंड अर्थक्वेक्स की पॉसिबिलिटी को बहुत ज़्यादा बढ़ा देती है यहां हमें ये ध्यान रखना चाहिएगी हिमालन रिजिन ओल्रेटी भारत के हाईएस्ट साइजमिक जोन में आता है